Hello students, welcome to my YouTube channel GNT Academy. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करते हैं dominators, how to find out the dominators, what are the properties of dominators relationship and how to draw the dominator tree. ठीक है, ये सब चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करते हैं और ये एक में एक से रिलेटेड चीज़ें हैं सभी। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि Dominator क्या होता है। तो देखिए Dominator की definition, a node A is a dominator of node B. ठीक है, node A is a dominator of node B. तो उस केस में हम लोग इसको ऐसा लिखेंगे ए डॉम बी। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, A is dominator of B. कौन से केस में होगा, if all the path starting at the initial node of the graph that reaches to node B go through B. मतलब वो हर एक पाथ जो स्टार्ट नोड से शुरू होता है वो किसके थ्रू जाना जरूरी है, ए के थ्रू जाना जरूरी है। ठीक है, अगर हम लोग बी पे जा रहे हैं, नोड बी पे जा रहे हैं फ्रॉम the starting node, तो वो हर एक पाथ जो बी पे जाता है अगर वो ए से होते हुए जा रहा है तो उस केस में हम लोग कहेंगे कि A is dominator of B. For example यहाँ पे देखेंगे कि जैसे अगर आपको तीन पे जाना है, नोड थ्री पे जाना है, तो उस केस में हमें वन से जाना ही पड़ेगा, पर दो से जाना जरूरी नहीं है, बराबर है। नोड टू से जाना जरूरी है क्या? नहीं, पर नोड वन से जाना जरूरी है, बराबर है। उस केस में हम लोग क्या कहेंगे कि node one is a dominator of node three. वैसे अगर आप फोर की बात करते हैं तो अगर आपको फोर पे जाना है तो you have to go through node three, बराबर है। You have to go through node one, node three, तभी आप फोर पे पहुंच पाओगे। टू पे जाने की जरूरत नहीं है, बराबर। तो उस केस में हम लोग कहेंगे कि node three is a dominator of node four. ठीक है, तो जब हम लोग इनिशियल नोड से शुरुआत करेंगे और फोर पे पहुंचेंगे तो वो सब नोड हमें इंक्लूड करना है Dominator set में, जिसके थ्रू हमें जाना जरूरी है। और एक एग्जांपल देखते हैं कि अगर आपको सेवन पे आना है, सेवन पे आना है तो सेवन का Dominator क्या रहेगा, फोर रहेगा। सेवन का Dominator क्या रहेगा, फोर। फाइव रहेगा क्या, नहीं रहेगा। सिक्स रहेगा क्या, नहीं रहेगा। क्यों? क्योंकि आपको फाइव से आना जरूरी नहीं है सेवन पे पहुंचने के लिए, आपको सिक्स से आना जरूरी नहीं है सेवन पे पहुंचने के लिए, बराबर है, बट आपको फोर से आना जरूरी है सेवन पे पहुंचने के लिए, क्योंकि आपके पास में यहाँ पे ऑप्शन है, एक तो फाइव से आ सकते हो, नहीं तो सिक्स से आ सकते हो, पर ज़रूरी नहीं है कि फाइव से आना है और ज़रूरी नहीं है कि सिक्स से आना है, बराबर है। बट आप जब तक फोर से होते हुए नहीं आओगे तो आप सेवन पे नहीं पहुंच पाओगे, वो पाथ जो है वो सेवन पे नहीं पहुंचेगा। इसलिए हम लोग क्या कहेंगे, four, node four is a dominator of node seven, but node five and node six are not the dominator of node six, क्योंकि ज़रूरी है कि उस नोड से आना ज़रूरी है, ठीक है, उस, उस नोड से आना ज़रूरी है, तभी हम लोग सेवन पे पहुंच पाएंगे, तभी हम लोग Dominator कह पाएंगे। फाइन, तो इसको ध्यान में रखिए कि फाइव और six can not be the dominator of seven. Fine, because here we have option, here we have option, either we can come through five और थ्रू सिक्स, बट फोर से आपको आना ही है। तो सेवन का Dominator क्या बनेगा, फोर बनेगा, थ्री बनेगा, वन बनेगा, ठीक है, Dominator set बनता है। इस प्रकार से Dominator फाइंड आउट किया जाता है और हम लोग लिखते वक्त लिखेंगे ए डॉम बी, ऐसा लिख सकते हैं। फाइन, फिर देखते हैं हम लोग Dominator relationship की properties. What are the properties of dominator relationship. तो पहली प्रॉपर्टी है रिफ्लेक्सिव, दूसरी प्रॉपर्टी है एंटी सिमेट्रिक और तीसरी प्रॉपर्टी है ट्रांजिटिव। रिफ्लेक्सिव मतलब क्या है कि every node dominate itself, every node dominate itself. इसका मतलब क्या है कि हम लोग बोलेंगे ए डॉम ए, क्या कहेंगे हम लोग, ए डॉम ए या वन डॉम वन। इसका मतलब है कि वन जो है वन को डोमिनेट करता है, टू टू को डोमिनेट करता है, थ्री थ्री को डोमिनेट करता है, फोर फोर को डोमिनेट करता है, ठीक है। एवरी नोड डोमिनेट इटसेल्फ और उस प्रॉपर्टी को कहा जाता है रिफ्लेक्सिव। मतलब अगर यहाँ पे देखिए one is a initial node, तो वन के थ्रू आने के लिए आपको किसी और के थ्रू आने की जरूरत है क्या? नहीं। तो अगर मैं कहता हूँ आपको कि what is the dominator of one, dominator of one क्या रहेगा? वन रहेगा ही रहेगा। क्यों? Because of this reflexive property. Reflexive property क्या कहता है कि हर एक नोड अपने खुद को क्या करता है, डोमिनेट करता है। तो उस केस में आपका Dominator set जो रहेगा वन का, वो नल नहीं रहेगा, एम्प्टी नहीं रहेगा, उसमें एटलीस्ट क्या आएगा, वन आएगा। तो ये हो गई आपकी रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी जो कहती है every node dominates itself. Then है एंटीसिमेट्रिक। एंटीसिमेट्रिक क्या कहता है, अगर हम लोग कुछ इस प्रकार से लिखते कि A dominates B एंड लिखते हैं हम लोग बी डोमिनेट्स ए, ठीक है। अगर हम लोग ऐसा लिखते कि ए बी को डोमिनेट कर रहा है और बी ए को डोमिनेट कर रहा है, इसका मतलब ये होता है, इसका मतलब ये होता है कि ए और बी क्या है, सेम नोड है। इसका मतलब क्या होगा, ए और बी क्या होता है, सेम नोड है, क्योंकि ये सिमेट्रिक, ये तो आपका सिमेट्रिक हो गया है, ठीक है। ये रिलेशन क्या बताता है, सिमेट्रिक है कि ए बी को भी डॉम कर रहा है और बी जो है, B is doming, B is a dominator of A, बराबर है। तो ये आपका सिमेट्रिक हो गया। बट ये जो प्रॉपर्टी है कैसी है, एंटी सिमेट्रिक है। एंटी सिमेट्रिक ये बताता है कि ऐसा नहीं होगा कि ए जो है बी को डोमिनेट कर रहा है और बी जो है ए को डोमिनेट कर रहा है। अगर ऐसा होता है तो इसका मतलब क्या है, दोनों नोड क्या है, सेम ही है। फाइन, दोनों नोड क्या है, सेम ही रहे। तो ये भी पॉइंट ध्यान में रखिए। और third is transitive. Transitive properties के बारे में बहुत सारे लोगों को पता रहता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास में ऐसा नोड है A dom B and B dom C, तो उस केस में हम लोग कह सकते हैं, उस केस में हम लोग क्या कह सकते हैं कि ए डोमिनेट्स सी, ठीक है। ये ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी है कि ए अगर बी को डोमिनेट कर रहा है और बी और सी को डोमिनेट कर रहा है, इसका मतलब indirectly A is dominating to C. तो इस प्रॉपर्टी को कहा जाता है ट्रांजिटिव प्रॉपर्टी। फॉर एग्जांपल यहाँ पे देखिए कि one is a dominator of three and three is a dominator of four, इसलिए हम लोग क्या कहेंगे, one is a dominator of four, ठीक है। तो फोर के Dominator set में क्या आएगा, वन भी आएगा, साथ में थ्री भी आएगा, और रिफ्लेक्सिव होने के कारण खुद फोर भी आएगा, क्योंकि खुद हर एक नोड अपना Dominator होगा ही होगा। फाइन, तो ये हमारे पास में फ्लो ग्राफ है। इस फ्लो ग्राफ के लिए हम लोग फाइंड आउट करते हैं Dominator set, और उसके बाद बनाएंगे हम लोग Dominator ग्राफ, ठीक है, या Dominator tree बनाएंगे। फाइन, तो सबसे पहले Dominator set फाइंड आउट कर लेते हैं। अभी देखते हैं dominators of nodes of the given flow graph, ठीक है। ये फ्लो ग्राफ के नोड्स के हम लोग Dominator फाइंड आउट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए Dominator ऑफ वन। अभी देखिए वन जो है आपका इनिशियल नोड है, स्टार्ट नोड है, तो उसके इसमें वन को आने के लिए आपको कहीं और से आने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वन से ही शुरुआत होने वाली है। बट जैसे हमने देखा था कि Dominator relationship are reflexive, उसके कारण हम लोग कह पाएंगे कि वन डोमिनेट्स वन, ठीक है। वन क्या करता है, वन को डोमिनेट करता है, node one dominates node one.
और एक दूसरी बात है, क्योंकि हम लोग शुरुआत कर रहे हैं यहाँ से इनिशियल नोड से, तो हर एक नोड को क्या करेगा, वन जो है डोमिनेट करेगा। हर एक नोड को कौन डोमिनेट करेगा, वन जो है डोमिनेट करेगा, क्योंकि आपको वन के थ्रू ही आना है उस नोड पे आने के लिए, तभी आप उस नोड पे पहुंच पाओगे। इसका मतलब है कि इस पूरे के पूरे नोड्स के सेट में, Dominator set में क्या आएगा, वन आएगा ही आएगा। ओके, देखते हैं टू का। टू को टू पे पहुंचने के लिए आपको आना पड़ेगा वन से होते हुए टू पे, इसलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे वन कॉमा टू। फाइन। हर बार वो नोड आएगा जिसका Dominator हम लोग फाइंड आउट करें, मतलब टू के सेट में टू आएगा, थ्री के सेट में थ्री आएगा, फोर के सेट में फोर आएगा, इस प्रकार से, क्योंकि रिफ-, क्योंकि रिफ्लेक्सिव है प्रॉपर्टी जो है, रिफ्लेक्सिव प्रॉपर्टी है उसके कारण। थ्री का देखते हैं अभी। थ्री पे आने के लिए आप आओगे वन से होते हुए थ्री पे, वन से आना ही है आपको, टू से नहीं आया तो चलेगा, ठीक है, तो भी आप थ्री पे पहुंच जाओगे, इसलिए यहाँ पे वन और थ्री आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं फोर का। अगर आपको फोर पे आना है तो वन से होते हुए थ्री से होते हुए फोर पे आना पड़ेगा आपको, इसलिए यहाँ पे वन भी आएगा, थ्री भी आएगा, फोर भी आएगा। ऐसा इसलिए वन लिखना पड़ रहा है क्योंकि इट इज़ ट्रांजिटिव। हमने बोला है ना one dominates three, three dominates four, इसका मतलब है वन डोमिनेट्स फोर, बराबर है। One dom three, three dom four, therefore क्या लिखेंगे हम लोग, वन डोमिनेट्स फोर। इसलिए फोर के Dominator set में क्या आएगा, वन आएगा ही आएगा, ट्रांजिटिविटी के कारण, ठीक है। फिर देखिए डोम ऑफ फाइव, फाइव का देखिए, फाइव पे आने के लिए किसके थ्रू आना पड़ेगा, वन थ्री फोर फाइव, इसलिए हम लोग यहाँ पे लिखेंगे वन थ्री फोर फाइव। सिक्स पे देखते हैं, सिक्स पे जाने के लिए one three four six, one three four six. Seven का देखते हैं, देखो सेवन पे जाने के लिए आप वन थ्री फोर फाइव नहीं लिखना है ना सिक्स लिखना है, डायरेक्टली आप क्या लिखोगे सेवन, ठीक है, क्योंकि आपको सेवन पे पहुंचने के लिए फाइव से आना जरूरी नहीं है, इट इज़ ऑप्शनल, या सिक्स से भी आना जरूरी नहीं है, इट इज़ ऑप्शनल, बराबर है, क्योंकि आपके पास में दो अलग-अलग पाथ है, फाइन। तो सिक्स से आना भी जरूरी नहीं है और ना फाइव से आना जरूरी है, इसलिए हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि B five node five node six जो है सेवन को डोमिनेट नहीं करता है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। आना तो आपको फाइव या सिक्स के थ्रू ही आना है, बट Dominator क्या कहता है कि उस नोड से आना ही है तभी उस नोड को Dominator set में क्या करो, इंक्लूड करो। तो आपको फाइव से आना ही नहीं है या सिक्स से आना जरूरी है क्या, नहीं, यू हैव ऑप्शन, बट आपको फोर से आना ही पड़ेगा तभी आप सेवन पे पहुंच सकते हो। वन से आना ही पड़ेगा, थ्री से आना ही पड़ेगा, फोर से आना ही पड़ेगा, तभी आप सेवन से सेवन पे पहुंच सकते हो। इसलिए हम लोग लिखेंगे dominator of seven is one three four seven. ठीक है, फाइव और सिक्स नहीं आए, आएगा। ठीक है, ये गलती नहीं करना है आपको। फिर एट का देखते हैं। एट पे देखिए, अभी एट पे क्या है, सेवन से होते हुए आप एट पहुंचोगे, तो जो आपका सेवन का Dominator set है वो एज it is यहाँ पे रहेगा। साथ में आप क्या करोगे, एट को भी यहाँ पे ऐड करोगे। वैसे ही नाइन पे पहुँचने के लिए आप एट से आओगे तो एट का dominator set as it is रहेगा यहाँ पे भी, बराबर। ठीक है, और यहाँ पे नाइन भी इंक्लूड करना है हमें। ठीक है, रिफ्लेक्सिव होने के कारण नाइन भी आएगा। और वैसे ही टेन के लिए, टेन के लिए आपको आना है एट से, तो एट का dominator set as it is आप लिखोगे यहाँ पे। एट का Dominator set है हमारे पास में one three four seven eight comma यहाँ पे क्या आएगा, टेन आएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से हमें क्या फाइंड आउट करना है, डोमिनेटर्स ऑफ नोड जो है फाइंड आउट करना है। और इसको यूज करके हम लोग बनाएंगे अभी Dominator tree. ठीक है, तो इसके बाद में इसी वीडियो में हम लोग Dominator tree भी बना लेते हैं। तो अभी हम लोग ड्रॉ करते हैं Dominator tree. Dominator tree बहुत सिंपल तरीके से हम लोग ड्रॉ कर सकते हैं। Starting with root node. Root node हमारे पास में यहाँ पे वन, वन लिखेंगे यहाँ पे। उसके बाद में यहाँ पे देखो वन से हम लोग टू पे आ सकते हैं, क्योंकि टू, टू का Dominator क्या है, वन भी है। वैसे ही थ्री का Dominator क्या है, वन है, मतलब हम लोग डायरेक्टली यहाँ से ऐसे आएंगे। फिर नेक्स्ट देखिए फोर का Dominator क्या है, वन थ्री है और फोर है, तो यहाँ पे आएगा वन थ्री फोर, बराबर। फिर फाइव का Dominator देखो वन थ्री फोर फाइव, इसका मतलब यहाँ पे क्या आएगा वन थ्री फोर फाइव। फिर सिक्स का Dominator देखिए one three four six, one three four six, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं सेवन का Dominator. सेवन का Dominator क्या है, one three four seven, one three four और यहाँ पे आएगा आपका सेवन। उसके बाद में एट का Dominator देखते हैं one three four seven eight, तो यहाँ पे आएगा एट।
फिर देखते हैं नाइन का Dominator. नाइन का Dominator क्या है, one three four seven eight nine, one three four seven eight और यहाँ पे क्या आएगा, नाइन आएगा, ठीक है। और टेन का dominator one three four seven eight ten, one three four seven eight और यहाँ पे आएगा टेन। तो ये जो मिल गया आपको, this is called as the dominator tree में आपको ध्यान में रखना है कि सभी के सभी वर्टाइसेस और नोड क्या होने चाहिए, कवर होने चाहिए। सभी एजेस यहाँ पे कवर नहीं होंगे, ठीक है, पर सभी नोड्स कवर होने चाहिए। तो यहाँ पे हमारे पास में वन से लेकर टेन तक टोटल टेन नोड्स है, तो सभी के सभी नोड्स देखो आपके Dominator Tree में अवेलेबल है। तो सिंपल तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, Dominator Tree को ड्रॉ कर सकते हैं। फाइन। इसके अलावा और एक टर्म है immediate dominator. Immediate dominator क्या होता है देखते हैं। There is one dominator of N, ठीक है, other than N which is in turn dominated by every other dominator of N, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखो कि एक कोई नोड है एन नाम का, लेट्स कंसिडर फाइव। अगर इसमें से हम लोग फाइव को छोड़, छोड़ देंगे तो बाकी के Dominator देखो फाइव के क्या है, वन थ्री फोर। तो ये सेम Dominator जो रहेंगे ना किसी और नोड के भी रहेंगे, ठीक है। One three five, one three four देखो किसके Dominator है, वन थ्री फोर देखो नोड फोर के Dominator है। तो उस केस में हम लोग क्या कहेंगे कि नोड फाइव का इमीडिएट Dominator कौन है, नोड फोर है। नोड फाइव का इमीडिएट Dominator कौन है, नोड फोर है। वैसे अगर हम लोग फोर की बात करते हैं तो फोर, नोड फोर की बात करते हैं तो फोर को छोड़ा जाए तो वन थ्री बचेगा और वन थ्री जो है किसी और का Dominator है, बराबर। तो ये वन थ्री किसका Dominator है, थ्री का, नोड थ्री का। इसलिए हम लोग कहेंगे कि immediate dominator of node four is node three. वैसा ही हम लोग सभी के लिए फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर हम लोग थ्री के लिए फाइंड आउट करेंगे तो इसको छोड़ो तो यहाँ पे बचता है वन, इसका मतलब यहाँ पे नोड वन जो है इसका इमीडिएट Dominator है। वैसे इसका भी इमीडिएट Dominator क्या है, नोड वन है। क्यों? क्योंकि टू को छोड़ो तो फिर बचता क्या है, वन, और वन किसका Dominator है, नोड वन का। इसलिए नोड टू का इमीडिएट Dominator क्या बनेगा, नोड वन। नोड थ्री का इमीडिएट Dominator बनेगा नोड वन।
बराबर। और नोड वन की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये रूट नोड है, तो इसका कोई Dominator नहीं रहेगा, इमीडिएट Dominator नहीं रहेगा, ठीक है। Dominator तो खुद है बट immediate dominator नहीं रहेगा क्योंकि वो रूट नोड होने की वजह से। अगर हम लोग नोड सिक्स की बात कर रहे हैं तो इसको छोड़ो तो वन थ्री फोर रहेगा यहाँ पे, और वन थ्री फोर देखो किसी और का डोमिनेटर्स है, किसका है, नोड फोर का। इसका मतलब कि इसका इंटरमीडिएट Dominator क्या है, नोड फोर। इसका इंटरमीडिएट Dominator अगर हम लोग देखेंगे तो देखना पड़ेगा हमें कि वन थ्री फोर कहाँ पे, वन थ्री फोर है नोड फोर में, तो ये नोड फोर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो देखो ये नोड, नोड सेवन, नोड सिक्स और नोड फाइव ऐसे कि जिसका इमीडिएट Dominator कौन है, नोड फोर है। वैसे इसका इमीडिएट Dominator देखो कौन है, इमीडिएट Dominator, तो एट को छोड़ा जाए तो वन थ्री फोर सेवन कहाँ पे अवेलेबल है, नोड सेवन में, तो इसका इमीडिएट Dominator है नोड सेवन। इसका भी इमीडिएट Dominator क्या है, नोड सेवन है, क्योंकि one three four seven eight, sorry node eight है यहाँ पे, नोड एट आएगा, क्योंकि इसको छोड़ा जाए तो one three four seven eight कहाँ पे अवेलेबल है, यहाँ पे नोड एट के Dominator में, तो ये इसका इमीडिएट Dominator बनेगा। और इसका इमीडिएट Dominator क्या बनेगा, देखो इसका भी नोड एट बनेगा। इस प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं, इमीडिएट Dominator फाइंड आउट कर सकते हैं। अभी आप सोच रहे होंगे कि इमीडिएट डाउन immediate Dominator की ज़रूरत क्या है। तो जब आप डिसीजन ट्री बनाते हो ना, तो यहाँ पे हमें दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, एक होता है रूट नोड और दूसरे होते हैं immediate Dominator, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर आप रूट से शुरू करोगे तो रूट आप बना लो यहाँ पे, उसके बाद में नोड वन लिखोगे, सॉरी उसके बाद अगर नोड टू लिखते हो तो उसको किसके साथ कनेक्ट करोगे, उसकी इमीडिएट Dominator के साथ कनेक्ट करोगे जो कि नोड वन है। फिर नोड थ्री लिखो, किसके साथ कनेक्ट करो, इमीडिएट Dominator के साथ में। फिर नोड थ्री, नोड फोर लिखो, यहाँ पे देखो फोर लिख दिया हमने, नोड फोर किसके साथ कनेक्ट करोगे आप, उसके इमीडिएट Dominator के साथ में। फिर नोड फाइव की अगर बात करते हैं, नोड फाइव किसके साथ कनेक्ट करोगे, उसकी इमीडिएट Dominator के साथ। नोड सिक्स को किसके साथ कनेक्ट करोगे, उसके इमीडिएट Dominator के बाद जो भी है नोड फोर है। नोड सेवन को किसके साथ कनेक्ट करोगे, उसके इमीडिएट Dominator के साथ, ठीक है। फिर नोड एट की भी बात करेंगे तो नोड एट को हम लोग उसके इमीडिएट Dominator नोड सेवन के साथ कनेक्ट करेंगे। नोड नाइन को भी उसकी इमीडिएट Dominator नोड एट के साथ कनेक्ट करेंगे। In the same way node ten को भी हम लोग उसकी इमीडिएट Dominator नोड एट के साथ में कनेक्ट करेंगे। तो इसका मतलब यह है कि जब हम लोग Dominator tree ड्रॉ करेंगे तो एक तो हम लोग इसको ऑब्जर्व करके डायरेक्टली Dominator tree बना सकते हैं, या हमारे पास में हमें यूज़ करना पड़ेगा इमीडिएट Dominator का और रूट नोड का। ये दोनों चीज़ों से हम लोग क्या कर सकते हैं, ये ट्री को जो है बिल्ड कर सकते हैं।
Okay, this was all about the dominators, dominator set, properties of dominator relationship and dominator tree. Next video में हम लोग डिस्कस करेंगे back edges, concept of back edges.